हमें चौबीस हज़ार दो सौ उनसठ को निकटतम सैकड़े तक पूर्ण संख्या बनाना है। ऐसे सवाल हल करना बिल्कुल सरल है, लेकिन पहले हम सोचें कि निकटतम सैकड़े तक पूर्ण संख्या का मतलब क्या है। तो मैं एक संख्या रेखा खींचता हूँ। इस संख्या रेखा पर हम सैकड़े के निशान लगाते हैं। मान लो हमारे पास यहाँ चौबीस हज़ार हैं। मान लो यह चौबीस हज़ार एक सौ है और यह चौबीस हज़ार दो सौ है, यह चौबीस हज़ार तीन सौ और यहाँ हम चौबीस हज़ार चार सौ पर आते हैं। मेरे ख्याल में आप मेरा मतलब समझ रहे हैं। जब मैं केवल सैकड़े पर निशान लगाता हूँ तो मैं सौ सौ करके आगे बढ़ रहा हूँ। अब इस रेखा पर चौबीस हज़ार दो सौ उनसठ कहाँ है? यदि हम संख्या रेखा पर देखें तो यह चौबीस हज़ार दो सौ से ज़्यादा और ये चौबीस हज़ार तीन सौ से कम है। तो दो सौ उनसठ इन दोनों सौ के बीच होगा। उनसठ लगभग यहाँ होगा, तकरीबन यहाँ। इस तरह हमारी संख्या चौबीस हज़ार दो सौ उनसठ यहाँ होगी। तो जब कोई निकटतम सैकड़े तक पूर्ण संख्या बनाने को कहता है तो उसका मतलब है उसके सबसे पास वाले सैकड़े तक की पूर्ण संख्या बनाना। यदि आप इसे ठीक इस तरह देखें, ध्यान से देखें, तो यह 24,200 की बजाय 24,300 के अधिक निकट है। इसलिए हम 24,300 तक पूर्णांक बनाते हैं। तो निकटतम सैकड़े तक की पूर्ण संख्या का उत्तर है 24,300। यह एक अवधारणात्मक समझ है कि इसे निकटतम सैकड़ा क्यों कहा जाता है। यहाँ निकटतम सैकड़ा 24,300 है। लेकिन हर बार ऐसे सवाल हल करने के लिए आपको संख्या रेखा खींचने या पूरी प्रक्रिया दोहराने की ज़रूरत नहीं है। एक आसान तरीका यह है कि आप संख्या को देखें, इसे दोबारा लिखते हैं। चौबीस हज़ार दो सौ उनसठ को निकटतम सैकड़े तक पूर्ण संख्या बनाना चाहते हैं, इसलिए आप सैकड़े का स्थान देखें। जब पूर्ण संख्या बनाते हैं तो मतलब हम कोई अन्य अंक नहीं चाहते। यह सैकड़े का स्थान है और हम सैकड़े के स्थान के बाद केवल शून्य चाहते हैं। तो जिस स्थान की संख्या को पूर्ण बनाना है उससे एक स्थान पीछे की ओर देखें। यह सैकड़े का स्थान है तो आप यहाँ पाँच को देखें। अगर ये संख्या पाँच या पाँच से ज़्यादा है, यदि ये पाँच, छह, सात, आठ या नौ है तो हम आगे बढ़ते हुए पूर्ण संख्या बनाएँगे। तो अगर ये संख्या पाँच या पाँच से ज़्यादा है तो हम आगे बढ़ते हुए पूर्ण संख्या बनाएँगे। इस स्थिति में यह पाँच है, इसलिए हम आगे की ओर पूर्ण संख्या बनाएँगे।
तो पूर्ण संख्या बनाने के लिए हम इस दो को तीन बनाते हैं। पूर्ण संख्या बनाने के लिए इसे हम एक बढ़ाते हैं। इस तरह यह चौबीस हज़ार तीन सौ पूर्ण संख्या बन जाती है। पूर्ण संख्या बनाने का मतलब यही है। इसका एक उल्टा उदाहरण देखते हैं। यदि मेरे पास चौबीस हज़ार दो सौ उनचास है और मुझे इसे निकटतम सैकड़े तक पूर्ण संख्या बनाना है, मैं कहूँगा, ठीक है, मैं निकटतम सैकड़ा तक पूर्ण संख्या चाहता हूँ। दहाई के स्थान पर देखें, यह स्थान एक कदम दाएँ है, लेकिन यह पाँच या उससे बड़ा नहीं है, इसलिए पीछे की ओर पूर्ण संख्या बनाते हैं। जब आप पीछे की तरफ़ पूर्ण संख्या बनाएँ तो सतर्क रहें। इसका मतलब यह नहीं है कि आप इस दो को कम करें। इसका मतलब है कि आपके पास केवल दो है, इसके बाद बाकी सबको छोड़ देते हैं। इस तरह यह 24,200 हो जाता है। यही पीछे की ओर पूर्ण संख्या बनाने की प्रक्रिया है। यदि आप चौबीस हज़ार दो सौ उनसठ को पूर्ण संख्या बनाते हैं तो ये 24,300 हो जाता है। इससे समझ आता है चौबीस हज़ार दो सौ उनचास लगभग यहाँ होना चाहिए। यह 24,200 के अधिक निकट है। तो इस मामले में हम पीछे की ओर पूर्ण संख्या बनाएँगे। इस तरह यह 24,200 होगी। चौबीस हज़ार दो सौ उनसठ सवाल के मामले में 24,300 निकटतम सैकड़ा है। इस तरह हमने ये सवाल पूरा कर लिया।